घर घर नहीं है अभी।
क्या नाम है आपका?
मैनुल हक।
कहाँ से आ रहे हैं?
हम अभी तो ज़मीन से आ रहे हैं, मेरा घर है गोविंदपुर दियाड़ा।
हाँ।
चार महीना पहले हम ये इस गांव से गए हैं।
बांध में?
अच्छा, आपका भी घर चला गया?
जी।
घर क्या गंगा में इस बार गया?
इस बार गया है। काट पक्का घर नहीं था, फूस का था, पक्का भी था, दोनों भी था, काट के बिनाल हो गया।
पक्का घर था? अच्छा। खेत वेत?
खेत भी काट के बिनाल हो गया।
बिहार के सीमांचल के जिलों में हर साल आने वाली बाढ़ और उससे होने वाली तबाही का जिक्र हम और आप लगातार सुनते रहते हैं। हर साल हजारों घर बाढ़ और मिट्टी कटान के कारण नदी में विलीन हो रहे हैं। लोगों की रोजी रोटी का जरिया खत्म हो रहा है, बच्चों की पढ़ाई खत्म हो रही है, यानी कुल मिलाकर हर साल लाखों जिंदगियां बर्बाद हो रही हैं। हम सुनने और देखने वालों के लिए शायद अब यह आम बात हो गई हो, लेकिन जो लोग इस तबाही से गुजर रहे हैं उनके लिए ये एक भयानक रात के ख्वाब जैसा है जो उनकी जिंदगी में आने वाली सुबह को रोके हुए है। आज हम आपको बिहार के कटिहार जिले के अमदाबाद प्रखंड अंतर्गत भवानीपुर खट्टी पंचायत के babla banna गांव के हालात दिखा रही हैं, जहां पिछले 5 साल में आधे से ज्यादा गांव गंगा कटान में समा चुका है। जो मस्जिद पहले गांव के बीचों बीच हुआ करती थी वो अब गंगा नदी के किनारे है। बात करें इस साल की तो पिछले 4-5 महीनों में ही गांव के लगभग 500 घर और सैकड़ों बीघा खेती की जमीन नदी में समा चुकी है। इसी गांव के मैनुल हक बताते हैं कि 4 महीने पहले ही उनका घर नदी कटान में चला गया था, इसलिए वह अब दूसरे गांव में विस्थापन कर चुके हैं। वहां उन्होंने नए घर के नाम पर मिट्टी और फूस की झोंपड़ी बना ली है।
चार महीना पहले हम ये इस गांव से गए हैं।
बांध में?
अच्छा, आपका भी घर चला गया?
जी।
अभी बांध के किनारे में है।
इसी में? अच्छा, तो अभी बांध बांध में रह रहे हैं।
जी बांध में नहीं है सर, वो नदी के उस पार में है, वो महानंदा नदी जो है उस नदी के उस पार।
इधर कहाँ पे घर था आपका?
इधर इधर दक्षिण तरफ घर था मेरा, वो अभी नदी में है, बीच नदी में।
अच्छा। अच्छा, कितना का परिवार था, कितने लोग आपका?
हमारा परिवार में दस परिवार है।
खेती वेती करते हैं?
खेती उती अपना तो ज़मीन जगह है नहीं, ठीक है उका इधर उधर आधी ठीक है, यही सब करते हैं, किसी तरह अपना ज़िंदगी बिता रहे हैं, यही बात है।
हाँ। कितना बेटा बेटी है?
बेटा चार, एक बेटी।
और कोई घर में कमाने वाला?
जी नहीं, तो कमाने वाला नहीं है, वैसे कमाने वाला है, अभी एक लड़का कमा रहा है, बड़ा लड़का है, शादीशुदा हो गया, पोता पोती भी हो गया, वो लड़का अभी बाहर में है, वही कमाता है।
आप ही कमाते हैं? अच्छा। अच्छा। हम्म।
घर जब गया तो तोड़ ताड़ के कुछ सामान ले जा पाए थे ना? सब चला गया नदी में।
सामान मोटा मोटी कुछ ले गया, कुछ दह गया नदी में।
अच्छा।
आधा आधा दह गया, आधा लेके गए।
तो वहाँ पे भी गोविंदपुर में घर बना पाए?
हाँ घर तो बनाए हैं किसी तरह, सब फूसे का घर बनाए हैं, झोपड़ी उपड़ी बना के अभी अपने परिवार को लेके जो है अपना ज़िंदगी गुजर बसर कर रहे हैं।
तो
इसी गांव के बाबर अली की इसी साल 5 या 6 बीघा खेती की जमीन और उनका घर नदी में कटकर विलीन हो गए। वे बताते हैं कि पूरे गांव की लगभग 300 एकड़ जमीन इसी साल नदी में कट गई है।
आपका घर क्या गंगा में इस बार गया?
इस बार गया है। काट पक्का घर नहीं था, फूस का था, पक्का भी था, दोनों भी था, काट के बिनाल हो गया।
पक्का घर था? अच्छा। खेत वेत?
खेत भी काट के बिनाल हो गया।
कितना खेत था?
करीब पाँच छः बीघा था और सब किसी का था, गांव का आदमी सब मिल के था, काट के सब बिनाल हो गया।
हम्म। कितना ज़मीन गांव का इस बार गया होगा गंगा में?
कम से कम चार चार सौ से कम नहीं होगा।
अच्छा।
हाँ, चार सौ।
चार पाँच सौ घर?
हाँ, घर काटा चार चार पाँच सौ ज़मीन कट गया है, फसल बुनने वाला।
अच्छा। अच्छा। नहीं कितना मतलब बीघा कट्ठा एकड़ कितना?
यह करीब तीन तीन सौ तीन सौ एकड़ मान लीजिए।
अच्छा, इसी बार कटा सारा?
हाँ, इसी बार सारा काटा है।
गंगा है ना?
हाँ, गंगा, बड़ा गंगा है।
तो इसमें उसको कटान रोकने के लिए कोई काम वाम हुआ था?
काम हुआ था तो काम सही से नहीं हुआ, थोड़ा बहुत हुआ था, हल्का बोरा फाइलेटिंग हुआ था, एक दो दिन किया था, उसके बाद कुछ नहीं किया।
अच्छा। कितना दिन पहले ये कटान हुआ पूरा?
दो महीना से आगे तक चल रहा है, चार महीना से कट रहा है, कटते जा रहा है।
हम्म, हाँ।
अभी अभी तो काटे रुक गया है, बाढ़ के टाइम में कटौती चल रहा था।
पहले भी कभी कटान हुआ था, इसी साल ज़्यादा हुआ?
पहले भी हुआ था, इसी साल ज़्यादा हुआ।
अच्छा, मतलब हर साल थोड़ा थोड़ा होता था, इस साल ज़्यादा हुआ।
हाँ, इस साल ज़्यादा हुआ,
तो babla banna गांव में अब कोई बचा है घर वर?
थोड़ा बहुत बचा है, कोई किनारा बांध के किनारा, कोई किसी के किनारा रह के कटा रहा है दिन को, क्या करें, मजबूरी में है।
हम्म। वो दो वो सब घर भी एक दो साल में रहे ना रहे ना?
और वो रहेगा नहीं रहेगा, गंगा जी बताएगा क्या करेगा नहीं करेगा। इस साल तो कटने चला कटने चला जा रहा है।
स्थानीय ग्रामीण लाल मोहम्मद बताते हैं कि कटान के कारण यहाँ के 4 स्कूल नदी में समा चुकी हैं, जिसमें पढ़ने वाले अधिकतर बच्चे आज घर पर बैठे हैं। 4-5 बच्चे पढ़ भी रहे हैं तो उन्हें 3 किलोमीटर दूर का सफर तय कर दूसरे गांव के स्कूल में जाना पड़ता है।
पहले यहाँ एक स्कूल था, एक स्कूल था मिडिल स्कूल था माने उत्तर भाग में, वो कट के यहाँ पर शिफ्ट हुआ।
हम्म।
एगो खट्टी भवानी खट्टी जो था वो भी कट के यहाँ शिफ्ट हुआ।
हम्म।
तीनों स्कूल था। एगो किशनपुर था, चार स्कूल था यहाँ पर, इस बार चारों कट गया।
हम्म। अच्छा। चारों स्कूल का क्लास एक ही स्कूल में होता था?
एक ही स्कूल में होता था।
अच्छा। कौन कौन सा स्कूल था तो नाम बताइए।
एगो भवानीपुर किशनपुर था और एगो खट्टी एक मेड प्राथमिक में मध्य विद्यालय बल्लावना और एगो प्राथमिक विद्यालय उत्तर भाग बल्लावना।
हम्म। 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 अच्छा, तो चार, कुछ प्राइमरी स्कूल कुछ मिडिल स्कूल था, चारों इसी में चल रहा था।
जी। हाँ, दोनों मिडिल था, दोनों प्राइमरी था।
अच्छा, दो मिडिल स्कूल दो प्राइमरी स्कूल।
जी।
तो कितने गांव का स्कूल होगा ये सब इसमें?
इसमें तो पहले दो गांव का था, एगो खट्टी में और एगो बल्लावना।
हम्म हम्म हम्म। तो दो गांव का सारा स्कूल इसी में चल रहा था, सब चला गया, बह गया इस बार, ये दो महीना पहले।
इसी में चल रहा था, च, चला गया सब। जी।
सिर्फ गेट बचा है,
कुछ बचा नहीं। हाँ, मेन गेट है अभी।
मेन गेट बस बचा हुआ है।
जी।
अच्छा, तो स्कूल के बच्चे अब कहाँ कहाँ पढ़ते हैं?
अभी स्कूल के बच्चा तो घर में, अभी तो बगल में तो स्कूल है ही नहीं।
अच्छा।
माने बच्चा वच्चा दो चार पाँच बच्चा है, दुर्गापुर जा रहा है, यहाँ से लगभग तीन किलोमीटर।
हाँ, तो वहाँ पे क्लास चल रहा है अभी सब स्कूल का दुर्गापुर में?
हाँ, अभी चल रहा है दुर्गापुर में। एगो बालूगांव स्कूल में शिफ्ट हुआ, एगो है विनोद टोला स्कूल में।
हाँ। अच्छा, तो चारों स्कूल को एक ही जगह शिफ्ट कर दिया अलग अलग?
नहीं, एगो चला गया भगवान टोला, किशनपुर का चौकिया पालपुर में पड़ता था, वो चला गया भगवान टोला।
अच्छा। हाँ।
आगे लाल मोहम्मद बताते हैं कि गांव की लगभग 10-12 मस्जिदें कट चुकी हैं, सिर्फ जुमे की नमाज पढ़ने वाली एक मस्जिद बची हुई है जो फिलहाल नदी के मुहाने पर है।
स्कूल घर के अलावा और क्या मस्जिद मंदिर वगैरह भी कटा है यहाँ पे?
मस्जिद तो अभी करीब में आ गई। ऐसे तो जो पाँच वक्त जो नमाज पढ़ता था वो सब मस्जिद तो दस बारह कट गया है।
हम्म। अच्छा।
अभी जो जुमा का मस्जिद है देखो दिखाई दे रहा है, वो तो बगल में सट गया है, कटने का कागर में है अभी।
हम्म। अच्छा, जो इधर से दिख रहा है वो। हाँ, हम्म।
हाँ,
तो पहले कटान इस तरह का होता था इतना तेज?
नहीं, इस बार ज़्यादा हुआ है।
इस बार ज़्यादा।
कटान तो हर साल हो रहा है, लेकिन इस बार ज़्यादा हुआ है।
इस बार कितना घर गया होगा?
घर लगभग पाँच सौ के आसपास घर इस बार कटा है, babla banna का।
अच्छा, babla banna का ही।
इसी गांव के रहने वाले युवक मोहम्मद यूसुफ बताते हैं कि यहाँ पहले गांव वालों ने ही कटान रोधी कार्य की पहल की थी, फिर उसके बाद थोड़ा सा काम सरकार द्वारा भी करवाया गया। अगर सरकार इस गांव को बचाने के लिए कुछ काम करती है तो शायद ये गांव बच जाए, वरना आने वाले एक साल में इस गांव का नामो निशान नहीं बचेगा।
ये जो बैम्बू पाइलिंग, बैम्बू बांस का काम किया, कौन किया है?
ये पहले हम लोग गांव के लोग मिलके किए थे, ठीक है, बाद में जो है सरकार से भी हुआ है काम यहाँ पर।
हम्म। अच्छा।
जी।
हम्म। तो अब क्या लग रहा है कि गांव बच पाएगा ये?
ये तो कहना मुश्किल है, लेकिन अगर सरकार की तरफ से आ, कुछ यहाँ किया जाए, काम किया जाए तो शायद बचे।
अच्छा।
जी।
अभी ऐसे मतलब उस तरह का काम कोई सरकार की तरफ से दिख रहा है इरादा सरकार का?
अब सुनने में आ रहा है कि सामने साल जो है काम होगी यहाँ पर।
अच्छा, आने वाले साल।
जी, तो इसी उम्मीद पर हम लोग हैं, लेकिन अगर काम नहीं होती है तो जो है आ, अगले साल जो है, आने वाले साल में गांव का नाम और निशान मिट जाएगा।
हम्म। हम्म।
स्थानीय मनिहारी विधायक मनोहर प्रसाद सिंह बताते हैं कि साल 2020 में गंगा नदी से कटान को रोकने के लिए मेघू टोला में 13 करोड़ का काम हुआ, फिर भी babla banna गांव के एक 65 घर नदी में कट गए। बीते 6 दिसंबर को खुद मुख्यमंत्री नीतीश कुमार गंगा कटान का निरीक्षण कर गए हैं। अब आने वाला वक्त बताएगा कि babla banna गांव का अस्तित्व बच पाएगा या नहीं।